जम्मो कश्मीर के गांदर बल जिले में बड़ा आतंकी हमला हुआ है नई सरकार बनने के एक हफ़ते के अंदर ही कश्मीर में हुए बड़े आतंकी हमले ने संसनी मचा दी श्री नगर लेह नेशनल हाईवे पर आतंकीयों ने जैड मोड सुरंग परियोजना में काम कर रहे मजदूरों के शिवरों पर हमला किया इस हमले में साथ लोगों की मौत हो गई है जबकि पांच अन्य खायल है घायलों को शेर कश्मीर हॉस्पिटल सौरा में भरती कराय गया है सुरक्षाबलों ने पूरे इलाके की घेराबंदी कर दी है आतंकीयों को पकड़ने के लिए सर्च उपरेशन चलाय जा रहा है इस भी चातंकी हमले में जान कवाने वाले लोगों की नाम भी आपको बता दे जो कश्मीर के ही रहने वाले थी इस घटना के ग्रह मंत्रे अमच्छा, मुख्य मंत्रे उमर अब्दुल्ला, पोरू सी एम फारुक अब्दुल्ला सभी ने एक सुर्बे निंदा की है हमारे एक डॉक्टर साब भी थे, जो लोगों की खिद्मत करते हैं, कल वो भी अपनी जान खो बैटे, अब बताये मुझे इन दरिंदु को मिलेगा क्या, क्या वो समझते हैं इससे यहां पाकिस्तान बनेगा, आज कई सालों से हम यह देख रहे हैं, क्यों आ रहे हैं वहां से और हम कोशिश करना हैं कि यह मामला खतम हो, हम लोग आगे बढ़ें, हम लोग मुश्किलों से निकल सकें, मैं पाकिस्तान के हुकुमरानों से यह कहना चाहता हूँ, अगर वो सचमुच हिंदुस्तान से दोस्ती चाहते हैं, तो फिर यह बंद कीजिए, क्श्मीर पाकिस्त नहीं बनेगा, नहीं बनेगा, हमें महर्मानी करके इज़त से रहने दीजिए, तरकी करने दीजिए, चब तक आप यह हमलों को मुसीवत बढ़ते रहेंगे, संताली से आपने शुरू किया, कबाली भेजे, बेगुनाओं को मरवाया, क्या पाकिस्तान बना, जब यह 75 साल म कराश कैसे बनेगा, अल्ला के वास्ते अप्ने मुल्क की तरफ देखिये, उसी तरक्यों कीजिए, और हम लों को अपने खुदा के पास छोड़ दीजिये, हम अपने तकदीर बनेगाना चाहते है, हम इने मुसीवत से निकलना चाहते है, हम रहें आके गरीबी को दूर करना चाहती है इस आतंगबात से यह नहीं बनेगा आपको लगता है कि जो कल का अटक है उसका इंप्राइप्ट टूरिजम भी पढ़ सकता है कि इनकी खोगा हम सब पे पढ़ेगा टूरिजम तो छोड़ दीजिए हम लोगों पढ़ेगा हम गरीबों पढ़ेगा हम लोग कैसे पर व्कष्त होंगे पिर कुछ नहीं रहेगा आ लगता है कि अपको लगता है कि इंडिया को शक्रवाई करनी चाहिए कि दिश्याद्य मुद्धर minorकस का मामलाय है हम लोग SmithUST है हम लोगे सालों से ये देख रहे हैं तीस साल से तो मैं देख रहा हूँ अब बार बार उनसे कहता था मत करो ये इसे कोई आगे नहीं चलेंगे हम मापता नहीं उनके अकल कैसी है क्या हो गया बातचीत कैसे होगी आप हमारे बेगुनाओं को मार डाले पर बातचीत करो कैसे बातचीत होगी पहले मारना तो बंद करो अब बेगुनाओं को मार रहे हो इस बीच वरिश्ट बीजेपी नेता गिरिराज सिंग ने तो कश्मीर में हुए आतें की हमले के लिए राहुल गांधी और फारुक अब्दुल्ला को ही जम्मदार ठहरा दिया है सुनिए क्या बोले के लिए राज सिंग ये दुर्भाग्य है कि बिहार के लोग मरे है हम उस परिवार के परती संबेदना व्यक्त करते हैं लेकिन राहुल गांधी से पूछता हूँ और फारुक अब्दुल्ला से जब आतंकवादियों के समर्थन देने वाली पाटी की सरकार हो तो ये घटना होना सुभाविक है इनकी जुबान तो खुलेगी नहीं ये तो गाजा के लिए टुइट करेंगे ये तो बंगलादेश के हिंदूों के लिए टुइट करते नहीं उसी तरह से अभी हिंदू अगर मारा गया है और आतंकवादी हुआ है सरकार तो अब उन्हीं की है तो मुर्सईया कुतवाल तो डड़ काहे को गाउं की कहाबत है ये अब ड़ काहे रहेगा गाउं क्योंकि अमर अब्दुल्ला मुक्ध मंत्री राहुल गांधी संद्रक्छक फारुक अब्दुल्ला डायरेक्टर अब पाकिस्तान से बात करेंगे दुर्भग्य है जिस कस्मीर को मोदी जी ने सांती लाया रोजगार लाया माहौल लाया उसको फिर ये फारुक अब्दुल्ला और कांग्रिस की शरकार बिगाडेगे श्टेट हुड की लगतार मांग कर रहे हैं लोग लेकर रहे हैं छोड़िये न श्टेट फूट पहले इस पर तो बियान दें कि क्या करें क्या कहेंगे जालक जिस तरह से लगतार पाहिस्तान अपने आज़तों से बाज नहीं आ रहा है एलजी जो है मनोचिनाजी का फूट आया है कि मैंने पुलिस और आर्विन को पूरी छूट जदी है करणी करवाई को रो कोई नहीं बचेजा ये सभाविक है कि भारत की सरकार वहां के एलजी कोई कोता ही नहीं करेंगे चाहे कितना ही ये सरकार आतंकबादियों को समर्थन हमले को अंजाम देने वाले आतंकियों की तलाश की जा रही है आतंकी हमले में छे लोगों की मौत मौके पर ही हो गई थी वही एक की अस्पताल ले जाते वक्त मौत हो गई जानकारी की मताबिक आतंकी हमला रात करीब साड़े आठ बजे हुआ इस समय मेस में सभी कर्मचारी खाना खाने के लिए एकत्र हुए थे प्रतेक्ष दर्शियों का कहना है कि जब मजदूर मेस में खाना खा रहे थे तभी तीन उगरवादी वहां पहुँचे और अंधा दुन फाइरिंग शुरू कर दी इससे पहले कि किसी को कुछ पता चलता आतंकी घटना को अंजाम देकर वहां से भाग निकले आतंकियों की फाइरिंग में दो गारियां भी जल कर खाक हो गई सूत्रों का कहना है कि ये हमला लशकरे तैवा से जुड़े संगठन रेजिस्टेंस फ्रंट यानि टी आरफ ने किया था